साशीश भाई चुनाव है यसका महोल है इसे बार नहीं देखो महोल तो वीजेपी का यह उस से उपर कोई पार्टी आईगी निघी क्योंकि विपक्स में भी तो कोई कि अच्छा काम हो रहे हैं सबकुछ बढ़िया और सरकार तो आएगी अखिडेश आदब लगा देते हैं कि बिल्डोजर की कारवाई कर देते हैं योगी बाबा कुछ ना कुछ तो आरोप लगा गई सपा और कॉंग्रेस वाले जो है उनका कहना यह है कि मोधी सरकार जो है वो दुरूविकरन की राज़निती करती है हिंदू मुस्लिम करती है वोट पानिक लेसा है क्या ऐसा कुछ ना है मोधी जी तो सभी को जोड़ रहे हैं अपने साथ जोड़े तो सही कोई किसका बुरा कर हमारे साथ कि मोधी जी 400 पार का नारा दे रहाए है होगा यह नहीं हो गावेई बिलकुल इतनी जनता चाहरी साथ और 50 पार भिए तर्ताली तो सीड़ एंडि इंडिया का जाएगा आ सब जो बन दा काम कर रहा जो बंदा खड़ा है जिस बंदे के पास बढ़िया करहा उसक जो योगी सरकार काकाहच कैसा और यूक के में आप देखलो जितने भी रोड आप पर पहले भी जाते थे और आप जाके देखो उत्रपरदेश के दो यूवा लड़के मिले है राहूल और अखिलेश उनका कहना है कि हम दोनों मिलके मोधी योगी की जोड़ी को टक कर देगे उनको रोक के दिखाएगे यूपी में होगा क्या मैं आपको एक चीज बताओं देगो सेर अकेला ही होता है आप जुंड में कित अब जिए प्रदानमंत्री मोधी के जो आपको सबसे अच्छे लगे जो नहीं किये हो सारे अच्छे लगे जितने भी तोटल जितने भी बन वाएं सारे हैं और बाकि जितने भी काम हैं सारे ही अच्छे करें हमारे हिसाब से तो देखो और जंता के लिए जितना कर रहे हैं वो कम नहीं है आज तक कोई नहीं पाया इतना अच्छा रहूल गांदी का बयान आया था जैश्री राम कहते जाओ और भूखे मरते जाओ उस बयान को आप क अपने अराम रह रहा है कोई टैंसन नहीं किसी बात की भी नाइं को इतनी गुंडा कर दे जैसे पहले थी अखलेस के जमाने में भी अब बिल्कुल भी गूंडा कर्दी नाम की चीज नहीं है पूरे यूपी में कए भूम जाओ आप रात को बारवे चले जाओ दो लिए च तो सबसे बढ़िया रहेगा जैसे यूपी में कानूर बेवस्ता है ऐसी अगर पूरे देश मोजा तो सबसे बढ़िया होगा अखिले श्यादावाज मुक्तार अंसारी की कबर पर गए थे उसी को बीजेपी ने चुनावी मुद्दा बना ले बीजेपी का कहना है कि कबर पर समाजवादी पार्टी के नेत화 सकते हैं लेसे रूए मैं सबकर नियुक्त आफिटिक कर रही है यहां सच है क्या नाम है है आपका मुहमंद शेर खान कि जैसका मोहल है यहताई न要टिये थो अभी कुछ बढ़िक है एक मिनित अभी बात करतेओं तो पहले चलंग का मतदान है जो जी देगा ना उसका पड़ा लग जाएगा का अच्छा राहुल गांदी को कैसे देखते हैं यह पहले यह बता ही है हमारे लिए सारे नेदा वरब्बर है को सरकार के काम का से खुश है एक लंबर काम हो रहा है लेकिन विपक्ष तो आरोप लगाता है कि दुरूबी करन करके लाब दिया जाता है जनता को एक एक विशेश समुदाय को लाब नहीं मिल रहा है विपक्ष का कहना ऐसा है है क्या कोई भी इंसान अगर अच्छा काम करता है ना तो दस उसके पीछे बुराई करने वाले काम बढ़िया एक नंबर हो रहा है कि अ क्या नाम है सरापका मेरा नाम गुड़ो अच्छा देखे चुनाव है मोदी जी आ रहे हैं क्या मौदी जी कोई भी आए बताइब महुल किसका है आप ये बताइब महुल तो मोधी जी चलिया अइस बखत क्या काम करते हैं में गाड दोए कि इंडिया कट बंदन का महुल किल इंडिया कट बंदन का महुल किसी भी व्यक्ति ने नहीं बताया जिससे भी पूछे सबका यह कहना कि मोदी आ रहे है वज़े क्या है मोदी सही काम कर रही है तो आएगा गलत काम करेगा तो नहीं आएगा अच्छा लोग सबाद चिनाव है किसका महुल है इस बार चिनावों में मोदी जी का क्या काम किया है मोदी जी ने जो दस साल की सरकार चलाने के बाद भी लोगों से पूछे तो कहते हैं मोदी जी का महुल है कि उन्होंने बहुत काम किये हैं और जो भी काम करें ना गरीब गुरीब पर नोने करें वही आरप लगाता नहीं यह तो सूट बूट की सरकार है अमीरों के लिए काम करती है गरीबों के लिए कुछ काम नहीं करती है सरकार विपक्षी कहता है ना ऐसा वह अपने में सोच है कि होल किसका है महल बता कर जाएए बाबाबा का बाबा सलावा कोई नहीं है क्या काम क्या बदाओ रोड बरिया तनकर नहीं पारा कच्छे वनने हमारी माभेन सही सलामत है टैंस न हर चीज़ से फिरिया पहले की गानु पहले कि सेफ नहीं थी ना करें चेंज सकती है आज सेफ है हमारी माभेन जो भी है क्या नाम है आपका अभिशिक दूबे चुनाव है किसका महल है इस बार चुनावों में ब्रदर मैं आगा नहीं हूँ चना के है में पुर्च नप बहुतो बाबा का गड़्ड है योगि बाबा का गड़्ड है कर राविक कि शमदाबी मेदार में है क्या महल है उनको लगे अपना कमाना अपना खाना अबर मेरा नाम कृपा शंकर है अच्छा देखिए लोकसवाद चिनाव है ऐसे में किसका महल है देश के अंदर इस समय अपने का कि विकास होगा विपक्षियों को नजर नहीं आ रहा है विपक्षियों को नजर नहीं आ रहा है कि मोधी सरकार ने कुछ भी काम नहीं किया है जो काम किया दा हमने 70 साल में किया दा मोधी सरकार ने सब बेच दिया तो यह तो अपनी अपनी सोच है क्योंकि चुनाओं के समय एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने का मौका आता है यही समय होता है कि हम किसको कितना मतलब उसके विशे में उल्टा सीधा जो भी है अपना कह सके बागी जो काम भारतिय जनता पार्टी के सासन में हुआ है और पार्टीयां आई है सत्ता में तो खेर केंदर में देखा जाए तो कांग्रेस और बीजेपी के अलामा तीसरे का कोई मतलब मूले नहीं रहा अंकित कुमर गया अच्छा तिवारी जी चुनाव है युवाओ का रुजान किस तरफ है इस बार चुनावों में किस तरफ बताऊ जाव जिस तरफ रखोंगे उसी तरफ रख्खेंगे और क्या आप बताईए सुना होगा वह लिजटा ऐसा काम किया है प्रधान मंतिरी नारिंदर मोधे ने जहां पर υπά halten बात करते सेल वह सब आई कि यह ब्लियां काम नोका शुर्ण मेरे ख्याल से नहीं है वह करेंगे अब यह सब आपने के ईड़ों ए के मिले हैं राहल ठेलौ राकिलेश केरे मोंधी योगी की जोडी को टकर दे पाए कए हम दे पाने आ पकल मोंधी योगी की जोडी को हां तह नहीं उमीद हो सकती है भाई दे सकते हैं कहां करेंड वाले हम यूप्यla यार उसे जिलेगे मिर्जियापूर जिलागे अच्छा वहापर तो अपना दल का भी दबदबार रहता है बीजेपी के साथ शामिल है अपना दल प्रूएंचल के रहाखे में जहीं है किसका माहल है अभी तो गया नहीं हूँ अब जाओंगा तो पसा चलेगा कोई माहल